हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल वास्तु सपने और भविष्य में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे sapne me purse को विभिन्न अवस्थाओं में देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। सपने में लेदर का पर्स देखना अच्छा सपना होता है। यह सपना नौकरी तथा व्यापार में उन्नति व विस्तार होने और अच्छे धन के लाभ की ओर संकेत करता है। साथ ही यह सपना जीवन में सुख समृद्धि के आने का भी सूचक होता है। सपने में पीला या गोल्डन पर्स देखना आने वाले समय में खुशी, धन और सफलता मिलने का संकेत देता है। सपने में खाली पर्स देखना बताता है कि आपने अपने जीवन में कुछ महत्वपूर्ण खो दिया है या आपकी कोई गुप्त बात बाहर आ गई है, इसलिए आप अपने आप को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। अर्थात यह सपना आने वाले समय में मान सम्मान की हानि और धन की हानि को बताता है। सपने में भरा हुआ पर्स देखना आने वाले समय में थकान होने और जीवन में बहुत सारी जिम्मेदारियों के होने का संकेत देता है। परंतु यदि आप सपने में नोटों से भरा हुआ पर्स देखते हैं तो यह सपना भविष्य में अच्छे भाग्य और धन की प्राप्ति का सूचक होता है। इसी क्रम में सपने में किसी दूसरे व्यक्ति का पर्स भरा हुआ देखते हैं तो यह सपना दूसरों की जिम्मेदारी भी खुद लेने का संकेत देता है। सपने में अपने आप को पर्स खरीदते हुए देखना जीवन में किसी सकारात्मक बदलाव को बताता है। यह सपना अच्छे भाग्य, नौकरी तथा व्यापार में उन्नति व तरक्की तथा धन के लाभ की ओर इशारा करता है। सपने में फटा हुआ पर्स देखना आने वाले समय में किसी परेशानी के आने या लोगों के सामने अपनी गुप्त बातों के उजागर होने का प्रतीक होता है। sapne me purse khona या चोरी होते हुए देखना बताता है कि आने वाले समय में कोई आपके साथ धोखा कर सकता है या आपका फ़ायदा उठा सकता है और यह सपना आपके द्वारा किए हुए कार्यों या आपके द्वारा बनाई गई योजनाओं को किसी और व्यक्ति के द्वारा अपने नाम करने की ओर भी संकेत करता है। सपने में अपने आप को पर्स ढूंढते हुए देखना आने वाले समय में मौजूदा परेशानियों का हल नहीं मिल पाने का सूचक होता है। साथ ही यह सपना मानसिक तनाव की ओर भी इशारा करता है। इसी क्रम में यदि आप सपने में अपने पर्स को ढूंढते हैं और वह मिल जाता है तो यह सपना भविष्य में परेशानियों के समाप्त होने की ओर संकेत करता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe ज़रूर कीजिए।